प्रिये विद्यार्थियों, मैं डीके मिस्रा, साहा अचार्य, जैनलोजी बिये थाड़ी यर प्रथम पेपर जैन दर्शन के प्रमुक्षी धान्त के अंतरगत आज का टॉपिक है स्यादवाद जैन दर्शन अनिकांतवादी दर्शन है, अनिकांतवाद के प्रतिपादन की पद्धिती का नाम स्यादवाद है जैनिजम की अनुसार प्रतिएक वस्तु अनन्त धर्मात्मक है अनन्त धर्मात्मक वस्तु का प्रतिपादन कैसे किया जाएगा? यह बोध स्यादवाद कराता है ज्यान अनन्त है और गे भी अनन्त है ज्यान यानि नौलेज अनन्त है और गे यानि पदार्थ पदार्थ भी अनन्त है किन्तु भासा की सक्ती सिमित है अनन्त ज्यान के द्वारा अनन्त गेयों को जाना तो जा सकता है किन्तु सिमित भासा के द्वारा अनंत गेयों का कथन नहीं किया जा सकता प्रतिपादन नहीं किया जा सकता इसी समस्या के समधान के लिए जैन दर्शन में स्यादवाद का सिधान्त प्रतिपादित किया गया है स्यादवाद का अर्था द्रिष्टिकोन या अपेक्षा है सापेक्ष प्रतिपादन का नाम ही स्यादवाद है स्याद सब्द के कई अर्थ होते हैं प्रसंसा, अस्तित्व, विचारना, विवाद, संसय, प्रस्न, कदाचीत किन्तु जैन दर्षन में स्यादवाद का अर्था कुछ और ही है इसका अर्था अनिकांतवाद है यह सापेक्ष प्रतिपाद है जब हम स्यादवाद के स्वरूप पर विचार करते हैं तो हम पाते हैं कि अनंत धर्मात्म का वस्तु के प्रतिपादन की सैली का नाम स्यादवाद है अनिकांतवाद एक दर्षन देता है एक विचार देता है कि प्रतिएक वस्तु में अनंत धर्म है स्यादवाद में अनंत धर्मों का प्रतिपादन किया जाता है प्रतिपादन की पद्दती जो है उसको ही हम स्यादवाद कहते हैं कहा गया है अर्पना अनर्पना भ्याम अनिकांत आत्मकार्थ प्रतिपादन पद्दती स्यादवाद है मुख्यता और गौनता के द्वारा अनिकांतात्मक वस्तु का प्रतिपादन की पद्दती स्यादवाद है मुख्यता और गौनता का विप्राय प्रधानता और अप्रधानता से है उदारन से हम समझ सकते हैं कि एक ही वस्तु में अनेक धर्म है एक धर्म प्रधान होता है तो अन्य धर्म गौन हो जाते हैं धर्म वस्तु में अनगिनित हैं किन्तु सारे प्रधान भी नहीं है प्रधान को ये कहे किन्तु अन्य धर्म सारे गौन हो जाते हैं जैसे एक ही देवदत में पिता, पुत्र, भाई, चाचा, मा, मा, नाना आदी अनेक रूप नहित हैं, अनेक रूपों में देवदत दिखाई देता है। अपेक्षा से इनमें कोई विरोध नहीं है। क्योंकि देवदत अपने पुत्र के द्रिष्टी से वह पिता है, किन्तु देवदत के भी पिता है, उनके द्रिष्टी से देवदत पुत्र भी है। अनेक धर्म हैं, एक देवदत में अनेक रूप दिखाई देते हैं। यदि हम एक ही धर्म का परतिपादन करते हैं, अन्य धर्म को हम गौन भी नहीं रखते हैं, तो वह कथन हमारा सत्ते नहीं होगा। इसलिए हमें इस तरह का परतिपादन करना चाहिए, कि अन्य धर्म, प्रधान धर्म का परतिपादित कर रहे हैं, कि अन्य धर्म भी कम से कम गौन रूप में रहे। यह नहीं कि गौन रूप में धर्म को भी नकार दिया जाया, ऐसा परतिपादन नहीं हो। यहीं है स्यादवाद। क्योंकि जब वस्तु पदार्थ अनंत धर्मों वाला है, तो एक धर्म के धार पर उस पदार्थ को पूरुनता से नहीं समझा जा सकता। स्यादवाद की साईली में उसे समझा जा सकता है, और इसी साईली में पूरुनता है, ऐसी मान्यता जैन दर्शन की है। इस प्रकार स्यादवाद का अर्थ और स्यादवाद के स्वरूपर हमने प्रकास डाला। अगले व्याख्यान में हम सब्तभंगी के भी से में चर्चा करेंगे, आज इतना ही। करेंगे ही।